हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो आज की इस क्लास में हम कक्षा 9 विज्ञान विषय के अध्याय 2 क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं की शुरुआत कर रहे हैं। हमने अध्याय 1 की संपूर्ण व्याख्या और अभ्यास और पाठ के भीतर दिए गए समस्त प्रश्नों को बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिया है। साथ ही साथ आपके गणित विषय के अध्याय 1 की समस्त प्रश्नावली को भी मैंने बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिया है। उनकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है या फिर चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप उन सभी क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। तो आज हम शुरू कर रहे हैं हमारा दूसरा अध्याय, क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध है। ये चैप्टर काफी बड़ा है, तो काफी बड़ा होने की वजह से इसको हम दो भाग के अंदर कवर करेंगे। कितने भागों में कवर करेंगे? दो भाग के अंदर कवर करेंगे। आज हमारा पार्ट 1 है और उसके बाद हमारा एक और आएगा पार्ट 2। उसके बाद हम पार्ट के भीतर दिए गए प्रश्न और उसके बाद हम अभ्यास के प्रश्नों को सॉल्व करना सीखेंगे। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। हम बात कर रहे हैं अध्याय 2 के पार्ट 1 की। तो आज की इस क्लास में हम कौन-कौन से टॉपिक को डिस्कस करेंगे, पहले उनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो आज की इस क्लास में हम सबसे पहले सीखेंगे कि आखिर एक शुद्ध पदार्थ होता क्या है। ठीक है, शुद्ध पदार्थ की परिभाषा क्या होती है, उसकी विशेषताएं क्या होती है। उसके बाद मिश्रण क्या होता है, मिश्रण कहते किसे हैं और मिश्रण के अलग-अलग प्रकार कौन-कौन से हैं, मिश्रण के अलग-अलग प्रकार कौन-कौन से हैं। फिर पढ़ेंगे मिश्र धातुओं के बारे में कि मिश्र धातु होती क्या है और अलग-अलग तरह की जो मिश्र धातु है उनका संगठन कैसा होता है, यानी अलग-अलग तरह की जो मिश्र धातु है वो किन-किन धातुओं अथवा अधातुओं के मिलने से बनती है, उनके बारे में अच्छे से सीखेंगे। उसके बाद विलयन क्या होता है, विलयन के गुण अथवा विशेषता क्या होती है और विलयन के प्रकार क्या होते हैं, उनके बारे में सीखेंगे, जिसमें विलयन, फिर निलंबन, कोलाइडी विलयन, उनके बारे में सीखेंगे। और फिर अंत में पढ़ेंगे टिंडल प्रभाव के बारे में। किसके बारे में पढ़ेंगे? टिंडल प्रभाव के बारे में पढ़ेंगे। तो आज की क्लास के हमारे टॉपिक ये रहेंगे। ठीक, तो चलिए क्लास शुरू करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं शुद्ध पदार्थ की परिभाषा। तो देखें शुद्ध शब्द का तात्पर्य क्या है। सबसे पहला शब्द हमारे सामने है कि जो शुद्ध शब्द है, इस शुद्ध शब्द का वास्तव में मतलब क्या होता है। आप सब बाजार भी गए होंगे और बाजार में जाके दुकानदार से कहा भी होगा कि हमें एकदम शुद्ध चीज दीजिए, शुद्ध सब्जी दीजिए, शुद्ध दूध दीजिए, शुद्ध घी दीजिए। तो आखिर शुद्ध होता क्या है, है ना। आप सबने डिमांड तो की होगी और हर कोई जब कुछ भी खरीदने के लिए जाता है तो सबसे पहले यही कहता है कि हमें बिल्कुल प्योर चाहिए, शुद्ध चाहिए, हमें मिलावट वाला नहीं चाहिए। तो शुद्ध शब्द का जो जनरल अर्थ होता है वो है कि पदार्थ में कोई मिलावट न हो। जनरली हम बात करते हैं कि एक प्योर यानी शुद्ध जो चीज है उसका मतलब है कि उस पदार्थ में किसी भी प्रकार की कोई मिलावट नहीं हो। परंतु बात करें एक वैज्ञानिक भाषा में तो एक वैज्ञानिक भाषा में सभी वस्तुएं विभिन्न पदार्थों के मिश्रण हैं। वैज्ञानिक परिभाषा की अगर बात करें तो वैज्ञानिक भाषा के अनुसार जितनी भी दुनिया में वस्तुएं हैं वो सब क्या है, अलग-अलग पदार्थों का मिश्रण है। इसका मतलब कोई भी वस्तु अपने आप में शुद्ध नहीं है, कोई भी वस्तु अपने आप में हंड्रेड परसेंट शुद्ध नहीं है। ये कौन कहते हैं? वैज्ञानिक कहते हैं। उदाहरण के लिए जल, दूध, वसा, ये सब क्या है, अलग-अलग पदार्थों के मिश्रण हैं, अतः ये कभी भी हंड्रेड परसेंट शुद्ध नहीं हो सकते। तो शुद्ध पदार्थ की परिभाषा क्या है? तो शुद्ध पदार्थ की परिभाषा है कि उस पदार्थ में मौजूद, शुद्ध पदार्थ में मौजूद सभी कण समान रासायनिक प्रकृति के हो। यानी किसी भी पदार्थ को हम शुद्ध कब कह सकते हैं? जब उस पदार्थ में मौजूद सारे के सारे कण एक समान रासायनिक प्रकृति के हो, यानी सभी कणों के गुण धर्म बिल्कुल एक जैसे हो, उनमें कुछ भी भिन्नता न हो। यानी एक शुद्ध पदार्थ एक ही प्रकार के कणों से मिलकर बना होता है, उसमें कुछ भी मिलावट नहीं होती है। तो हमने क्या देखा कि एक शुद्ध पदार्थ की परिभाषा क्या है? शुद्ध पदार्थ की परिभाषा है कि उस पदार्थ में मौजूद सभी जो कण हैं वो समान रासायनिक प्रकृति के होते हैं। मतलब एक शुद्ध पदार्थ केवल और केवल एक ही प्रकार के कणों से मिलकर बना होता है, उनमें अन्य किसी भी प्रकार का कोई कण शामिल नहीं होता है। जैसे यहाँ पर ऊपर देखो पदार्थ दिए हुए हैं, जैसे मैं कहूं कि ये चीनी एकदम शुद्ध है, इसका मतलब क्या है कि चीनी के अंदर जितने भी कण हैं वो सब कण कैसे हैं, वो सब कण एक समान प्रकृति के हैं, उनके गुण बिल्कुल एक समान हैं। ठीक इसी तरह मैंने कहा कि सोना एकदम प्योर गोल्ड है। ये प्योर गोल्ड रहने का मतलब है इस सोने के अंदर जितने भी कण हैं, है ना, वो कण सब कैसे हैं, बिल्कुल एक समान हैं। कैसे हैं? बिल्कुल एक समान है। उनके अलावा यानी एक ही प्रकार के सारे कण उसमें शामिल हैं, दूसरे किसी भी प्रकार का कोई कण इसमें शामिल नहीं है, यानी इसमें किसी भी प्रकार की कोई मिलावट नहीं है। तो बस हमें यही याद रखना है कि शुद्ध पदार्थ का मतलब है कि उस पदार्थ में मौजूद सभी जो कण हैं वो समान रासायनिक प्रकृति के हो। मतलब एक शुद्ध पदार्थ एक ही प्रकार के कणों से मिलकर बना होता है, उसमें किसी भी प्रकार की कोई मिलावट नहीं होती है, उसे हम कहते हैं शुद्ध पदार्थ। ठीक, और पदार्थ क्या होता है ये चर्चा हम पिछली क्लास में कर चुके हैं। फिर से एक बार बता रहा हूं कि आखिर पदार्थ किसे कहते हैं। क्या पदार्थ किसे कहते हैं? तो हमने पढ़ा था कि पदार्थ ऐसी कोई भी चीज जिसका क्या होता है, कुछ न कुछ द्रव्यमान होता है। ऐसी कोई भी चीज जिसका द्रव्यमान यानी मास होता है और उसका क्या होता है, आयतन, यानी वो कुछ न कुछ जगह घेरती है। एक पदार्थ की विशेषता क्या है कि उसका कुछ न कुछ द्रव्यमान होता है और उसका कुछ न कुछ आयतन होता है, यानी वो कुछ न कुछ जगह घेरती है, उसे हम कहते हैं पदार्थ। ठीक, आगे बढ़ते हैं, आगे बात करते हैं मिश्रण क्या है। पदार्थ हमने जान लिया, अब बात करते हैं मिश्रण की कि मिश्रण क्या है।
तो मिश्रण एक पदार्थ है। मिश्रण क्या है? एक प्रकार का पदार्थ ही है जो दो या अधिक तत्वों अथवा यौगिकों का रासायनिक रूप से संयुक्त हुए बिना बना होता है। मिश्रण क्या है? मिश्रण दो या दो से अधिक तत्वों अथवा यौगिकों का समूह होता है। ठीक है, मिश्रण दो या दो से अधिक तत्व अथवा यौगिकों का क्या होता है? एक मिलावट होती है या उसका समूह होता है। यानी मिश्रण के अंदर जो तत्व अथवा यौगिक होते हैं वो रासायनिक रूप से मिले हुए नहीं होते हैं, वो रासायनिक रूप से एक दूसरे के अंदर मिले हुए नहीं होते। जैसे बात करें वायु की, वायु क्या है? वायु विभिन्न गैसों का मिश्रण है। वायु क्या है? विभिन्न गैसों का मिश्रण है। तो वायु जैसे oxygen, nitrogen, argon, carbon dioxide और जलवाष्प आदि का क्या है? आदि का मिश्रण है। वायु कई सारी गैसों का क्या है? वायु कई सारी गैसों का मिश्रण है। अब बात करते हैं मिश्रण के प्रकार की। किसकी बात कर रहे हैं? मिश्रण के प्रकार की। तो मिश्रण के मुख्यतः दो प्रकार हैं, एक समांगी मिश्रण और दूसरा आपका विषमांगी मिश्रण। कौन सा मिश्रण? एक आपका समांगी यानी होमोजीनियस मिक्सचर्स और दूसरा है विषमांगी यानी हेट्रोजीनियस मिक्सचर्स। तो ये मिश्रण के दो प्रकार है। यहाँ पर देखो मिश्रण के अलग-अलग उदाहरण आपके सामने दिए हुए हैं, जिसमें देखो कॉफी, वाइन यानी शराब, एयर यानी हवा, ब्रास यानी पीतल, फिर स्टील, फिर नेचुरल गैस यानी प्राकृतिक गैस, विनेगर, ब्लड, ये सब क्या है? ये सब आपके मिश्रण के ही उदाहरण हैं। किसके उदाहरण हैं? मिश्रण के। जैसे कॉफी हो गया, शराब होगी, हवा होगी, ब्रास यानी पीतल हो गया, रक्त हो गया, प्राकृतिक गैस हो गया, स्टील हो गया, ये सब क्या है? ये सब मिश्रण के ही उदाहरण हैं। आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला प्रकार है समांगी मिश्रण। कौन सा मिश्रण? समांगी मिश्रण, होमोजीनियस मिक्सचर्स। देखो तो वे मिश्रण जिनमें पदार्थ परस्पर पूर्ण रूप से मिश्रित होते हैं, यानी एक ऐसा मिक्सचर जिसमें मौजूद सारे जो पदार्थ है वो परस्पर एक दूसरे के अंदर पूर्ण रूप से क्या होते हैं? मिश्रित होते हैं। क्या होते हैं? पूर्ण रूप से एक दूसरे के अंदर बिल्कुल मिश्रित होते हैं, उन्हें कहते हैं हम समांगी मिश्रण। और एक दूसरे से अविभेद्य होते हैं। अविभेद्य मतलब एक दूसरे से उन्हें हम अलग आसानी से नहीं कर सकते हैं, या एक दूसरे के अंदर बिल्कुल मिले हुए होते हैं, एक दूसरे से, एक दूसरे से कैसे होते हैं? अविभेद, यानी एक दूसरे के अंदर अलग अंतर करना हमें क्या है? अंतर करना हमारे लिए बहुत ही मुश्किल कार्य होता है। जैसे हमने जल में चीनी को घोल दिया, अब जल और चीनी एक दूसरे से घुलने के बाद हमें यह नहीं पता लगेगा कि इस जल के अंदर चीनी घुली हुई है कि नहीं घुली हुई, जब तक हम इसको टेस्ट नहीं करेंगे। यानी एक दूसरे से बिल्कुल वो अलग-अलग नहीं होंगे, एक दूसरे के अंदर पूर्ण रूप से क्या होंगे? मिश्रित होंगे। उसे कहते हैं हम समांगी मिश्रण।
या दूसरे शब्दों में कहे तो एक ऐसा मिश्रण जिसके संपूर्ण द्रव्यमान में एक समान संगठन होता है, मतलब एक ऐसा मिश्रण जिसकी बनावट समान हो और इसके कणों को अलग-अलग नहीं पहचाना जा सके, उसे कहते हैं समांगी मिश्रण। देखो यहाँ पर दूसरी परिभाषा में क्या लिख सकता हूं, तो यहाँ पर मैं दूसरी परिभाषा लिख रहा हूं कि वह मिश्रण, वह मिश्रण जिसकी बनावट, जिसकी बनावट क्या हो, जिसकी बनावट समान हो तथा इसके कणों को, तथा इसके कणों को अलग-अलग, अलग-अलग नहीं पहचाना जा सके, अलग-अलग नहीं पहचाना जा सके, उसे हम क्या कहेंगे, उसे कहेंगे समांगी मिश्रण। एक ऐसा मिश्रण जिसकी बनावट समान हो और इसके अंदर जो मौजूद कण हैं उनको अलग-अलग पहचानना संभव न हो, उसे कहेंगे समांगी मिश्रण। जैसे उदाहरण के लिए जल में चीनी, तो देखो जल के अंदर जब हमने चीनी को घोल दिया तो चीनी पूर्ण रूप से पानी के अंदर क्या होगी, विलय होगी। इसका मतलब इस मिश्रण के कणों की जो बनावट है वो बिल्कुल समान है और चीनी और जल के कणों को अब अलग-अलग पहचान पाना भी संभव नहीं है। तो ये आपका उदाहरण हो गया समांगी मिश्रण का। इसी तरह दूसरा उदाहरण आप और लिख सकते हो, दूसरा उदाहरण लिख सकते हो आपके नमक और जल का घोल। किसका घोल? नमक और जल का घोल, नमक और जल का घोल। ये भी किसका उदाहरण है? ये भी उदाहरण है आपके समांगी मिश्रण का, क्योंकि नमक को जल के अंदर घोलने के बाद नमक और जल के कणों को पहचान पाना लगभग क्या है, असंभव है। तो इस प्रकार का मिश्रण क्या कहलाएगा, समांगी मिश्रण। दूसरा है विषमांगी मिश्रण, यानी इसका उल्टा, समांगी का उल्टा। तो वह मिश्रण जिसमें पदार्थ पृथक होते हैं, कैसे रहते हैं, पृथक यानी अलग-अलग रहते हैं, और एक पदार्थ छोटे कणों, छोटी-छोटी बूंदों अथवा बुलबुलों के रूप में दूसरे पदार्थ में हर जगह फैला रहता है, उसे कहते हैं विषमांगी मिश्रण। ऐसा मिश्रण जिसमें मौजूद पृथक जो पदार्थ हैं वो क्या रहते हैं, पृथक रहते हैं, अलग-अलग रहते हैं, और उसमें एक पदार्थ छोटे-छोटे कणों, छोटी-छोटी बूंदों अथवा बुलबुलों के रूप में दूसरे पदार्थ के अंदर हर जगह फैला रहता है, उसे कहते हैं विषमांगी मिश्रण। मतलब विषमांगी मिश्रण के अंदर जो पदार्थ हैं वो भौतिक रूप से अलग-अलग होते हैं और उनके कणों को अलग-अलग पहचाना जा सकता है। तो विषमांगी मिश्रण में उसके पूरे द्रव्यमान में एक साथ संगठन नहीं होता, यानी एक समान प्रकार के कण मौजूद नहीं होते हैं, और कणों की प्रकृति अलग-अलग होने की वजह से उनको आसानी से हम अलग-अलग पहचान सकते हैं। तो ऐसा मिश्रण क्या कहलाएगा, ऐसा मिश्रण कहलाएगा आपका विषमांगी मिश्रण। जैसे सिंपल से उदाहरण में लिखूं यहाँ पर, तो सिंपल सा उदाहरण है, जैसे कि मैंने लिखा लोहे का बुरादा। क्या लिखा? लोहे का बुरादा। इसी तरह मैंने लिखा बालू का मिश्रण। इसका मिश्रण? बालू का मिश्रण। तो ये किसके उदाहरण है? विषमांगी मिश्रण के। इसी तरह शक्कर और बालू रेत का मिश्रण। किसका मिश्रण? शक्कर और बालू रेत का मिश्रण एक विषमांगी मिश्रण है, क्योंकि इस मिश्रण के विभिन्न भागों में शक्कर और बालू का भिन्न भिन्न मिश्रण क्या होगा? संगठक होगा, और उन्हें आसानी से हम अलग अलग पहचान सकते हैं। अतः वो क्या होगा? अतः वो होगा आपका विषमांगी मिश्रण। जैसे जल और तेल का मिश्रण, तो उसमें तेल के जो बूंदे हैं वो आपको जल के अंदर अलग से दिखाई देगी, उनको हम आसानी से पहचान सकते हैं। तो वो कौन सा मिश्रण होगा? विषमांगी मिश्रण। तो हमने यहाँ पर क्या देखा कि समांगी और विषमांगी मिश्रण क्या होते हैं। तो समांगी मिश्रण वह मिश्रण जिसकी बनावट समान हो और जिसके कणों को अलग-अलग नहीं पहचाना जा सके, उसे कहेंगे हम समांगी मिश्रण। विषमांगी मिश्रण ऐसा मिश्रण जिसमें मौजूद जो पदार्थ हैं वो अलग-अलग होते हैं और उनके कणों को आसानी से एक दूसरे से अलग-अलग पहचाना जा सकता है, उसे कहेंगे हम क्या? आपका विषमांगी मिश्रण कहेंगे। ठीक, यहां पर देखो उदाहरण और दिए हुए हैं। यहां पर होमोजीनियस मिक्सचर्स यानी कि समांगी मिश्रण, किसके उदाहरण है ये? ये उदाहरण है सारे समांगी मिश्रण के। और दूसरी तरफ सारे उदाहरण हैं वो है आपके विषमांगी मिश्रण के। विषमांगी मिश्रण के। समांगी मिश्रण के उदाहरण देखो, जैसे coffee, wine, air, brass, steel, natural gas, vinegar, blood, ये सब आपके समांगी मिश्रण के क्या हैं? उदाहरण हैं। फिर बात करें विषमांगी मिश्रण की, जैसे देखो chocolate chip cookies, pizza, soda with ice, sandwich, फिर टोस्टेड सलाद, ये किसके उदाहरण हैं? ये सब विषमांगी मिश्रण के उदाहरण हैं। तो हमने यहाँ पर समांगी और विषमांगी मिश्रण के उदाहरणों को देखा है। ठीक, अब यहाँ पर मैं बात करूं मिश्रण के गुण धर्म की, कि एक मिश्रण के गुण क्या-क्या होते हैं। तो यहाँ पर दो तीन पॉइंट है छोटे-छोटे, मैं आपको बता देता हूं कि मिश्रण के गुण क्या होते हैं। इसके गुण, मिश्रण के गुण क्या होते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे मिश्रण के गुण धर्म। क्या लिखेंगे? मिश्रण के गुण धर्म। तो देखो मिश्रण के गुण में पहला गुण क्या है कि मिश्रण के जो घटक हैं उन घटकों को आसानी से अलग किया जा सकता है। क्या लिखेंगे? मिश्रण के संघटकों को, एक मिश्रण जिनसे मिलकर बना है उनको आसानी से अलग किया जा सकता है। तो मिश्रण के संघटकों को आसानी से अलग किया जा सकता है। मिश्रण के संघटकों को आसानी से अलग किया जा सकता है। ये पहली विशेषता होगी मिश्रण की, कि मिश्रण के अंदर जितने भी घटक पदार्थ है उनको आसानी से अलग किया जा सकता है। दूसरी विशेषता क्या है कि प्रत्येक संघटक का अपना वास्तविक गुणधर्म होता है, यानी मिश्रण के अंदर जितने घटक मिले हुए हैं उन सब का अपना खुद का वास्तविक गुणधर्म होता है। तो प्रत्येक संघटक का, प्रत्येक संघटक के अपने क्या होते हैं? प्रत्येक संघटक के अपने वास्तविक गुणधर्म होते हैं। क्या होते हैं? प्रत्येक संघटक के अपने वास्तविक गुणधर्म होते हैं। और तीसरी विशेषता होगी मिश्रण की, वो होगी कि संघटकों का अनुपात, एक मिश्रण के अंदर जो संघटक है उन संघटकों का अनुपात अलग-अलग होता है। क्या लिखेंगे कि संघटकों का अनुपात, संघटकों का अनुपात अलग-अलग होता है। क्या होता है? संघटकों का अनुपात एक मिश्रण के अंदर अलग-अलग होता है। ये मिश्रण की तीन महत्वपूर्ण विशेषता हो गई। ठीक, आगे बढ़ते हैं। आगे बात कर रहे हैं मिश्र धातुओं की, कि मिश्र धातुएं क्या होती है। तो ये धातुओं के समांगी मिश्रण होते हैं। किसके? धातुओं के समांगी मिश्रण। जब दो या दो से अधिक धातुओं को हम इस तरह मिला देते हैं कि उनको फिर से विभेद करना या अलग-अलग करना बहुत ही मुश्किल कार्य होता है, वो दोनों एक दूसरे के अंदर पूर्ण रूप से क्या हो जाती हैं, पूर्ण रूप से मिल जाते हैं। ऐसे मिश्रण को कहते हैं मिश्र धातु। तो ये धातुओं के समांगी मिश्रण होते हैं जिन्हें भौतिक क्रियाओं के द्वारा अवयवों में पृथक नहीं किया जा सकता, जिनको हम भौतिक विधियों की मदद से क्या नहीं कर सकते, अलग-अलग नहीं कर सकते। लेकिन फिर भी मिश्र धातुओं को मिश्रण माना जाता है। लेकिन फिर भी मिश्र धातुओं को क्या माना जाता है? मिश्र धातुओं को मिश्रण माना जाता है, क्योंकि ये अपने घटकों के गुणों को क्या करते हैं, दर्शाते हैं और पृथक पृथक क्या रखते हैं, संगठन रखते हैं। मिश्र धातुओं की परिभाषा क्या होगी? ये धातुओं के समांगी मिश्रण होते हैं जिन्हें भौतिक क्रिया के द्वारा अवयवों में पृथक नहीं किया जा सकता। अब बात आती है कि मिश्र धातुओं को मिश्रण क्यों माना जाता है? तो मिश्र धातुओं को मिश्रण इस वजह से माना जाता है क्योंकि ये अपने घटकों के गुणों को क्या करते हैं, दर्शाते हैं, और इसके अंदर जो मौजूद घटक हैं वो अपना अलग-अलग संगठन यानी अनुपात रखते हैं। जैसे बात करें उदाहरण की तो पीतल, पीतल देखो एक मिश्र धातु है जिसमें जिंक आपका 30% है और आपका कॉपर कितना है, 70%। इन दोनों का मिक्सचर क्या है, आपकी पीतल है। तो पीतल एक प्रकार की मिश्र धातु है जो किससे मिलकर बनी है, जो जिंक और कॉपर से मिलकर बनी है, जिसमें जिंक आपका 30% है और कॉपर आपका कितना है, 70% है। अब देखो यहाँ पर आगे बढ़ रहे हैं अलग-अलग मिश्र धातुएं और उनके मौजूद घटक। बहुत ही इंपॉर्टेंट सारणी है, परीक्षा में एक नंबर का प्रश्न जरूर पूछा जाता है, बिल्कुल 100%। सबसे पहला है आपका पीतल।
क्या है? सबसे पहला है आपका पीतल, है ना। तो देखो पीतल के अंदर बात करें कॉपर की, तो पीतल है आपका किससे मिलकर बना है? कॉपर और जिंक से। पीतल किससे मिलकर बना है? कॉपर और जिंक से। तो पीतल के अंदर कॉपर आपका 60 से 80% तक होता है और जिंक आपका 40 से लेकर 20% होता है, है ना। पीतल आपका कॉपर और जिंक से मिलकर बना है, जिसमें कॉपर आपका लगभग 60 से 80% के बीच में और जिंक आपका 40 से 20% के बीच में मौजूद होता है। पीतल का उपयोग कहाँ होता है? घरेलू बर्तनों के निर्माण में और तार के निर्माण में पीतल का उपयोग किया जाता है। कहाँ पर? घरों के अंदर हमारे जो बर्तन देखे होंगे वो पीतल के ज्यादातर बने होते हैं और तार के निर्माण में पीतल का उपयोग किया जाता है। दूसरा है जर्मन सिल्वर। कौन सी मिश्र धातु? जर्मन सिल्वर। ये किससे मिलकर बनी है? ये बनी है कॉपर, जिंक और निकल से। कॉपर, जिंक और निकल, इन तीनों के मिलने से बनी है जर्मन सिल्वर। ये देखो इसमें कॉपर 50%, जिंक आपका 30% और निकल आपका कितना परसेंट? 20% मौजूद होता है। कॉपर 50%, जिंक आपका 30% और निकल आपका 20% मौजूद होता है। अब जर्मन सिल्वर की बात करें तो इसका उपयोग बर्तन और मूर्तियों के निर्माण में किया जाता है। इसके निर्माण में आपके बर्तन और मूर्तियों के निर्माण में जर्मन सिल्वर का उपयोग किया जाता है। फिर तीसरा है गन मेटल। कौन सी मेटल? Gun metal. अब बात करें गन मेटल की, तो गन मेटल के अंदर देखो क्या क्या है, कॉपर है, जिंक है और आपका क्या है, टिन है। कॉपर, जिंक और टिन। एसएन किसका प्रतीक होता है? एसएन प्रतीक होता है आपके टिन का। तो कॉपर, जिंक और टिन, इन तीनों के मिलने से बनती है आपकी गन मेटल। कॉपर 88%, जिंक 2% और आपका टिन 10%, है ना। अब इसका उपयोग बंदूकों और मशीनों के निर्माण में किया जाता है। इसके निर्माण में बंदूकों और आपके मशीनों के निर्माण में किया जाता है। ठीक, अगली आपकी धातु है वो है मैनल मेटल। कौन सी मेटल? मैनल मेटल। तो मैनल मेटल देखो कॉपर, निकल और आयरन और मैग्नीज, किस किस के मिलने से? कॉपर 30%, निकल आपका 67% और आयरन, आयरन और मैग्नीज कितना? 3%, है ना। तो यहां पर मैनल मेटल का उपयोग इंजन के पुर्जों के निर्माण में, जो काफी शक्तिशाली होते हैं, उन पुर्जों के निर्माण में किसका उपयोग किया जाता है? उन पुर्जों के निर्माण में आपके मैनल मेटल का उपयोग किया जाता है। ये आपको ध्यान रखना है। ठीक, फिर है कांचा। क्या है आपका? कांचा। कि कांचा किससे मिलकर बना होता है? तो कांचा आपका कॉपर और टिन से मिलकर बना होता है। किससे मिलकर? कॉपर और टिन से मिलकर बना होता है आपका कांचा। ठीक है, अब देखो, कांचे का निर्माण या उपयोग बर्तन बनाने, मूर्ति बनाने और मशीनों के निर्माण में। कांचे का उपयोग बर्तन बनाने में, आपके फिर मूर्ति बनाने में और मशीनों के निर्माण में किसका उपयोग किया जाता है? मशीनों के निर्माण में आपके कांचा का उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पर हमने क्या देखा? यहाँ पर हमने अलग अलग मिश्र धातु देखी, वो किन किन से मिलकर बनी होती है उनके बारे में जाना और फिर देखा कि जो आपके मिश्र धातु हैं, मिश्र धातुओं के अलग अलग उपयोग क्या है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। आगे बात कर रहे हैं वो है विलयन की, कि विलयन क्या होते हैं और विलयन की विशेषताएं क्या होती है। तो विलयन क्या है देखो, विलयन दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण है। विलयन दो या दो से अधिक पदार्थों का कौन सा मिश्रण है? आपका समांगी मिश्रण है विलयन। जैसे नींबू जल, सोडा जल आदि विलयन के ही क्या है? उदाहरण है। नींबू जल और सोडा जल ये आपके एक विलयन के ही उदाहरण है। अब बात करें विलयन की, तो जो विलयन है वो पदार्थ की तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है। विलयन पदार्थ की तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है। कैसे? देखो उदाहरण। विलयन पदार्थ की तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है। इसके उदाहरण देखो, जैसे ठोस विलयन। कौन सा विलयन? ठोस विलयन। ठोस विलयन का उदाहरण क्या है? देखो, ठोस विलयन का उदाहरण है मिश्र धातुएं। कौन सी धातुएं? आपके जो मिश्र धातुएं हैं ये ठोस विलयन के ही उदाहरण है। दूसरा है आपका तरल विलयन। कौन सा विलयन? तरल विलयन। तरल विलयन के अगर मैं उदाहरण की बात करूं, इसका उदाहरण क्या है? जैसे नींबू पानी। नींबू पानी आपके तरल विलयन का उदाहरण है। फिर तीसरा, तीसरा है आपका गैसीय विलयन। कौन सा विलयन? गैसीय विलयन। गैसीय विलयन का उदाहरण क्या होगा? तो गैसीय विलयन का उदाहरण है आपका जैसे वायु। तो हम कह सकते हैं कि एक जो वायु आपका जो विलयन है वो पदार्थ की तीनों अवस्थाओं में देखने को मिलता है। जो ठोस विलयन मिश्र धातुओं के रूप में, तरल विलयन जैसे नींबू पानी, गैसीय विलयन जैसे वायु। अब बात करें विलयन की, तो विलयन के जो कण हैं वो समान रूप से क्या होते हैं? वितरित होते हैं, क्योंकि विलयन समांगी मिश्रण है तो विलयन के कण समान रूप से वितरित होते हैं और इसके कणों को अलग-अलग पहचानना संभव नहीं होता है, और इसके कणों को अलग-अलग पहचानना संभव नहीं होता है। जैसे बात करूं मैं आपके नींबू और चीनी के पानी की, तो नींबू और चीनी का जो पानी है उन दोनों में एक जैसा ही स्वाद होता है। नींबू और चीनी के पानी में एक ही स्वाद होता है। ऐसा नहीं है कि चखने पर आपको नींबू का स्वाद अलग होगा और चीनी का स्वाद अलग होगा।
है ना, ऐसा नहीं है। ठीक, तो इसका मतलब हुआ कि विलयन के जो कण हैं वो समान रूप से पूरे मिश्रण के अंदर वितरित होते हैं और इसके कणों को, यानी इसके घटकों के जो कण हैं, उसके जो घटक के जो कण हैं उनको अलग-अलग पहचान पाना संभव नहीं होता है। ठीक, अब देखो एक जो विलयन है उसको दो भाग, एक विलायक और विलय के अंदर बांटा जाता है। यानी एक जो विलयन है ये दो भागों में बटा होता है, एक होता है विलयन में विलायक और दूसरा होता है विलय। क्या होता है? विलय और विलायक। विलयन का वह घटक जो दूसरे घटक को विलयन में मिलाता है उसे कहते हैं विलायक। विलयन का वह घटक जो दूसरे घटक को उस विलयन के अंदर मिलाने का काम करता है, घोलने का काम करता है, वो होता है विलायक। और जो पदार्थ घुलता है वो होता है विलय। जो पदार्थ घुलता है वो क्या होता है? वो होता है विलय। तो विलयन को दो भागों में विभाजित कर सकते हैं, जिसमें एक है आपका विलय और दूसरा है आपका विलायक। विलय मतलब जो घुलनशील पदार्थ है, जो घुलने वाला पदार्थ है वो है आपका विलय। और विलायक पदार्थ जिसमें घुलता है, पदार्थ जिसके अंदर घुल रहा है वो क्या होता है? विलायक। उदाहरण से समझो, जैसे चीनी और पानी, इनके मिलने से क्या बनेगा? शर्करा का पानी, यानी कि शरबत बनेगा। अब देखो चीनी क्या है यहाँ पर? चीनी यहाँ पर है विलय, क्योंकि ये घुलनशील पदार्थ है। कौन सा पदार्थ है? घुलनशील। और पानी है वो चीनी को घोलने का काम कर रहा है, अतः ये क्या है? ये है आपका विलायक। और इन दोनों के मिलने से क्या बनेगा? जो आपका शरबत बनेगा, जो शर्करा का पानी बनेगा, वो क्या होगा? वो होगा आपका विलयन। तो वही बात यहाँ पर चित्र के माध्यम से भी समझाई हुई है कि विलय और विलायक मिलकर क्या बनाते हैं? एक विलयन बनाते हैं। तो यहाँ पर हमने क्या देखा? यहाँ पर देखा कि विलयन दो या दो से अधिक पदार्थों का एक समांगी मिश्रण होता है। विलयन पदार्थ की तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है। ठोस विलयन के रूप में हमने उदाहरण देखा मिश्र धातु है, तरल विलयन के रूप में हमने उदाहरण देखा नींबू पानी, और गैसीय विलयन के रूप में हमने उदाहरण देखा वो था आपका वायु। ठीक है, फिर एक विलयन विलय और विलायक दो घटकों से मिलकर बना होता है। कितने? दो घटक, विलय और विलायक। विलय क्या होता है? जो घुलनशील पदार्थ होता है वो विलय कहलाता है, और विलायक जिसमें विलय पदार्थ घुलता है वो होता है विलायक। और विलय और विलायक के मिलने से क्या बनता है? विलयन बनता है। अब आगे विलयन के और बहुत सारे उदाहरण आपके सामने दिए हुए हैं, जैसे चीनी और जल का विलयन। किसका विलयन? चीनी और जल का विलयन एक तरल घोल में ठोस का उदाहरण है, है ना। चीनी और जल का विलयन, तो जल क्या है आपका? तरल पदार्थ है, और चीनी कैसा है? ठोस पदार्थ। तो जब हम जल के अंदर चीनी को मिलाते हैं तो जल और चीनी का जो विलयन है वो एक तरल घोल के अंदर ठोस का उदाहरण है, जिसमें चीनी आपका विलय पदार्थ है और जल कौन सा है? जल आपका विलय विलायक पदार्थ है।
ठीक, दूसरा आयोडीन और एल्कोहल का विलयन, जिसे हम टिंचर आयोडीन के नाम से जानते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है। टिंचर आयोडीन किसे कहा जाता है? तो आयोडीन और एल्कोहल के विलयन को क्या कहा जाता है? टिंचर आयोडीन कहा जाता है, जिसमें आपका जो आयोडीन है वो विलेय पदार्थ है और एल्कोहल क्या है? एल्कोहल आपका विलायक पदार्थ है। फिर तीसरा वात युक्त पेय पदार्थ जैसे सोडा जल, कोक इत्यादि तरल विलयन में गैस के रूप में होते हैं। तरल विलयन में गैस के रूप में, इनमें कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस है वो विलय होती है और जल क्या होता है? जल आपका विलायक होता है। फिर बात करें वायु की, तो वायु गैस में गैस का मिश्रण है। वायु गैस के अंदर गैस का मिश्रण है। यह मुख्यतः दो घटक, एक आपका मुख्य घटक ऑक्सीजन है जो कि लगभग 21% है और दूसरा घटक नाइट्रोजन है जो लगभग 78% उनका क्या है? समांगी मिश्रण है। नाइट्रोजन को वायु का विलायक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वायु का विलायक। और वायु में दूसरी गैसें बहुत कम मात्रा में क्या होती है? उपलब्ध होती है, जो विलय गैसों के रूप में मौजूद होती है। तो ये आपके विलयन के बहुत सारे उदाहरण हो गए, जिसमें चीनी और जल का विलयन, आयोडीन और अल्कोहल का विलयन, फिर वात युक्त पेय पदार्थों का विलयन और वायु जो कि गैस में गैस का विलयन है। ये सारे ही आपके विलयन के उदाहरण हैं। अब बात करते हैं विलयन के गुण अथवा विशेषताओं की, कि विलयन के गुण क्या है। तो विलयन एक प्रकार का समांगी मिश्रण है। पहली विशेषता क्या है कि विलयन एक प्रकार का समांगी मिश्रण है। दूसरी विशेषता, विलयन के कण व्यास में एक नैनोमीटर, एक नैनोमीटर का मतलब कितना होता है? तो एक नैनोमीटर का मतलब होता है दस की घात माइनस नौ मीटर। कितना होता है? दस की घात माइनस नौ मीटर से भी छोटे होते हैं। मतलब ये इतने छोटे हैं कि इन्हें हम आंखों से नहीं देख सकते हैं। विलयन के कण हैं वो व्यास में एक नैनोमीटर से भी छोटे होते हैं, यानी कि ये इतने छोटे हैं कि इन्हें खुली आंखों से देख पाना संभव नहीं है। ठीक, फिर अपने छोटे आकार के कारण विलयन के जो कण हैं वो गुजर रही प्रकाश की किरण को फैलाते नहीं हैं। विलयन के कणों का आकार बहुत छोटा होने की वजह से ये इनमें से होकर गुजर रही प्रकाश की किरण को फैलाते नहीं है, इसीलिए विलयन में प्रकाश का मार्ग दिखाई नहीं देता है। यानी अगर विलयन से होकर हम प्रकाश की किरण को गुजारेंगे तो हमें प्रकाश की किरण का मार्ग दिखाई नहीं देगा। अगली विशेषता है कि छानने की विधि के द्वारा, कौन सी विधि के द्वारा? छानन विधि के द्वारा विलय के कणों को विलयन में से पृथक नहीं किया जा सकता। छानन विधि की मदद से विलय के कणों को विलयन में से अलग नहीं किया जा सकता है। ठीक, अगला, विलयन को शांत छोड़ देने पर, विलयन को शांत छोड़ देने पर विलय का कण नीचे तली के अंदर नहीं बैठते हैं। यदि हम विलयन को कुछ समय के लिए शांत छोड़ दे तो जो विलय के कण हैं वो नीचे तली में शांत नहीं बैठते हैं। इसका मतलब विलयन की प्रकृति कैसी है? विलयन की प्रकृति स्थायी है। कैसी है? विलयन की प्रकृति स्थायी है। और अगला पॉइंट आप लिख सकते हैं कि विलयन किससे मिलकर बना होता है? विलयन आपका विलय और विलायक से मिलकर बना होता है। किससे मिलकर बना होता है? विलय और विलायक से मिलकर क्या बनता है? आपका विलयन बनता है। ये सारी विशेषता होगी आपकी विलयन के गुणधर्म। ये सारी किसकी विशेषता होगी? आपके विलयन की विशेषता होगी कि विलयन एक समांगी मिश्रण है, इसके कणों का आकार अत्यंत छोटा है, अतः इन्हें खुली आंखों से देख पाना संभव नहीं है। अपने छोटे आकार की वजह से ये प्रकाश की किरण को फैलाने का काम नहीं करते, अतः विलयन में प्रकाश का कोई मार्ग दिखाई नहीं देता। फिर चानन विधि के द्वारा विलयन में से विलय के कणों को पृथक करना संभव नहीं है। और विलयन कैसा होता है? स्थायी होता है। और विलय और विलायक के मिलने से क्या बनता है? आपका एक विलयन बनता है। ठीक, आगे बात करें आपके विलयन की सांद्रता की। किसकी? विलयन की सांद्रता की। तो देखो सांद्रता का पहली बात तो मतलब क्या है, है ना, सांद्रता का मतलब क्या है। तो देखो सांद्रता की परिभाषा में यहां पर लिख लेता हूं कि सांद्रता आखिर होती क्या है, है ना। तो यहां पर मैं परिभाषा लिख रहा हूं सांद्रता की। इसकी परिभाषा लिख रहा हूं सांद्रता की परिभाषा, कि सांद्रता आखिर कहते किसे हैं। तो हम परिभाषा लिखेंगे कि किसी मिश्रण में, किसी मिश्रण में इकाई आयतन में उपस्थित, मिश्रण में इकाई आयतन में उपस्थित किसी पदार्थ की विशेष मात्रा होती है, किसी पदार्थ की विशेष मात्रा होती है, किसी पदार्थ की विशेष मात्रा होती है, ठीक, उसे कहते हैं सांद्रता। किसी मिश्रण के इकाई आयतन में उपस्थित किसी पदार्थ की जो विशेष मात्रा होती है उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहेंगे सांद्रता। जैसे मैंने कहा कि यहां पर मेरे पास एक गिलास है, क्या है? एक गिलास है, ठीक। अब यहां पर देखो इस गिलास के अंदर मैंने कुछ लिया है, जैसे मैंने यहां पर लिया है, इस गिलास के अंदर समझ लीजिए आपका 200 ग्राम, 200 ग्राम क्या है? चीनी।
और समझ लीजिए 50 ग्राम, 50 ग्राम क्या है आपका नमक, है ना। 50 ग्राम कितना है, नमक है। और बाकी जो है वो समझ लीजिए कितना हो गया आपका, साढ़े सात सौ ग्राम, साढ़े सात सौ ग्राम क्या है, पानी है। क्या है, पानी। अब मैं कहूं कि इस गिलास में किस पदार्थ की सांद्रता सबसे ज्यादा है, इस गिलास के अंदर किस पदार्थ की सांद्रता सबसे ज्यादा है, तो आप कहोगे कि सर पानी की सांद्रता सबसे ज्यादा है, क्योंकि इस गिलास का जो आयतन था वो गिलास का आयतन कितना है, समझ लीजिए एक लीटर का, कितना है, एक लीटर का, है ना। और हमने इसमें पानी कितना भरा है, 750 मिलीलीटर। कितना भरा है, 750 मिलीलीटर हमने क्या भरा है, पानी भरा है, ग्राम नहीं मिलीलीटर, ठीक है। और बाकी हमने चीनी और नमक लिया है। अब देखो इसमें पानी सबसे ज्यादा है तो यानी पानी की सांद्रता सबसे अधिक है, उसके बाद चीनी की सांद्रता है और उसके बाद नमक की सांद्रता है। तो किसी भी मिश्रण के इकाई आयतन में उपस्थित किसी पदार्थ की जो विशेष मात्रा होती है वही कहलाती है उसकी सांद्रता। तो यहाँ पर हम गिलास के उदाहरण से समझ सकते हैं कि इसमें पानी की मात्रा सबसे अधिक है तो पानी की सांद्रता सबसे अधिक है, उसके बाद चीनी की सांद्रता अधिक है और उसके बाद सबसे कम सांद्रता किसकी है, नमक की है। तो हम जानते हैं कि विलयन में पृथक पृथक मात्रा में विलायक और विलेय पदार्थ होते हैं। विलयन के अंदर विलेय और विलायक की मात्रा क्या होती है, अलग अलग होती है। विलयन में मौजूद विलेय पदार्थ की मात्रा के आधार पर, एक विलयन में जो विलेय पदार्थ है, जो घुलनशील पदार्थ है, उस पदार्थ की मात्रा के आधार पर विलयन को तनु, सांद्र या असंतृप्त घोल कहा जा सकता है। विलयन में मौजूद विलेय पदार्थ की मात्रा के आधार पर उसे हम तनु विलयन भी कह सकते हैं या सांद्र विलयन भी कह सकते हैं। मतलब तनु और सांद्र दोनों तुलनात्मक शब्द है। कैसे शब्द है, तुलनात्मक शब्द है। अब देखो इनका मतलब क्या है। जैसे मैंने यहां पर लिखा तनु विलयन, क्या लिखा, तनु विलयन, और एक मैंने लिखा सांद्र विलयन, सांद्र विलयन। जैसे मैंने कहा तनु विलयन, तनु विलयन का मतलब क्या है, तो तनु विलयन का मतलब है कि विलय, विलय मात्रा, विलय की मात्रा कम, विलय की मात्रा क्या है, सॉरी, विलय की मात्रा ज्यादा है और विलायक की मात्रा क्या है, विलायक की मात्रा कम है। विलायक क्या है, कम है और विलय ज्यादा है, तो कौन सा विलयन होगा, तनु विलयन। जैसे एक गिलास के अंदर पांच लीटर पानी है और उसमें आधा किलो चीनी है, तो वो कौन सा विलयन होगा, तनु विलयन। फिर बात करें सांद्र विलयन, सांद्र विलयन में विलय क्या होगा, सांद्र विलयन में विलय कम होगा और विलायक क्या होगा, विलायक आपका ज्यादा होगा।
विलायक क्या होगा? विलायक आपका ज्यादा होगा। यानी सिंपल भाषा में कहे तो तनु विलयन का मतलब है कि एक आपका पतला विलयन है ना, अपने मारवाड़ी में बोलते हैं ना तनु यानी पतला विलयन, और सांद्र मतलब गाढ़ा विलयन, है ना। सांद्र का मतलब कह सकते हैं गाढ़ा विलयन। कौन सा विलयन? गाढ़ा विलयन। और तनु विलयन का मतलब है पतला विलयन। तो तनु के अंदर विलय ज्यादा होगा और विलायक कम होगा, और सांद्र विलयन में आपका विलय कम होगा और विलायक ज्यादा होगा। तो ये दोनों क्या है, एक दूसरे के तुलनात्मक शब्द है। आगे बात करते हैं संतृप्त विलयन और असंतृप्त विलयन की। संतृप्त विलयन और असंतृप्त विलयन की। तो देखो संतृप्त विलयन क्या होता है कि वह विलयन जिसमें किसी निश्चित तापमान पर उतना ही विलेय पदार्थ घुल सकता है जितनी की विलयन की क्षमता होती है। वह विलयन जिसमें एक निश्चित तापमान पर उतना ही विलेय पदार्थ घुल सकता है जितनी उस विलयन की क्या होती है, क्षमता होती है। जैसे मैंने दूसरे शब्दों में लिखा है कि दिए गए निश्चित तापमान पर यदि विलयन में विलेय पदार्थ नहीं घुलता है तो उसे कहेंगे संतृप्त विलयन। मतलब वह विलयन जिसमें दिए गए निश्चित ताप पर विलेय पदार्थ जब और ज्यादा नहीं घुल सकता तो विलयन की उस अवस्था को कहेंगे संतृप्त विलयन। वह विलयन जिसमें दिए गए निश्चित तापमान पर विलेय पदार्थ को हम और ज्यादा नहीं घोल सकते तो उसे कहेंगे संतृप्त विलयन। यानी उस विलयन के अंदर विलेय पदार्थ को और ज्यादा घोलने की कैपेसिटी नहीं है, उसे कहेंगे संतृप्त विलयन। तो विलेय पदार्थ की वह मात्रा ताप पर संतृप्त विलयन में उपस्थित है उसकी घुलनशीलता कहलाती है। घुलनशीलता किसे कहेंगे? विलेय पदार्थ की वह मात्रा जो उस ताप पर संतृप्त विलयन में उपस्थित है तो विलेय पदार्थ की उस मात्रा को कहेंगे उसकी घुलनशीलता। क्या कहेंगे? उसकी घुलनशीलता कहेंगे। तो यानी संतृप्त विलयन की सीधी सादी परिभाषा यह होगी कि एक निश्चित तापमान पर जब किसी विलयन में हम विलेय पदार्थ को और ज्यादा नहीं घोल सकते तो उस अवस्था को कहेंगे संतृप्त विलयन, या विलयन की उस अवस्था को कहेंगे संतृप्त विलयन, जब उसमें हम और ज्यादा विलेय पदार्थ नहीं घोल सकते हो। ठीक, दूसरा है असंतृप्त विलयन। यदि एक विलयन में विलेय पदार्थ की मात्रा संतृप्तता से कम है तो उसे कहेंगे असंतृप्त विलयन। यदि एक विलयन के अंदर विलेय पदार्थ की जो मात्रा है वो उसके संतृप्त लेवल से कम है, मतलब विलयन में हम विलेय को अभी भी घोल सकते हैं, उस अवस्था को कहेंगे असंतृप्त विलयन। यदि हम विलायक के अंदर, यदि हम विलायक के अंदर और विलेय को घोल सकते हैं तो उस अवस्था को कहेंगे असंतृप्त विलयन। यानी एक ऐसा विलयन जिसमें हम विलेय पदार्थ को अभी और भी क्या कर सकते हैं, मिला सकते हैं या घोल सकते हैं, उसे कहेंगे असंतृप्त विलयन। फिर है अति संतृप्त विलयन। कौन सा विलयन? अति संतृप्त विलयन। तो अति संतृप्त विलयन का मतलब क्या है?
कि यदि विलयन में विलेय पदार्थ की सांद्रता, यदि विलयन में विलेय पदार्थ की सांद्रता संतृप्त स्तर से, तो उसे कहेंगे अति संतृप्त विलयन। क्या कहेंगे? अति संतृप्त विलयन। यदि विलयन में विलेय पदार्थ की जो मात्रा है वो विलेय पदार्थ की मात्रा यानी सांद्रता संतृप्त स्तर से क्या हो, संतृप्त स्तर से अधिक हो। यहाँ पर गलती से लिखा है मैंने कम, क्या होगा? संतृप्त स्तर से अधिक हो तो उसे क्या कहेंगे? उसे कहेंगे अति संतृप्त विलयन। तो यहाँ पर देखो असंतृप्त और अति संतृप्त में क्या फर्क है कि असंतृप्त का मतलब है कि विलयन में विलेय पदार्थ की जो मात्रा है वो संतृप्तता, संतृप्तता का मतलब है घुलने की क्षमता से क्या है, कम है। संतृप्तता का मतलब क्या है? संतृप्तता का मतलब है घुलने की क्षमता से कम है, यानी विलेय को हम विलायक में और अभी भी घोल सकते हैं। और अति संतृप्त में क्या होता है कि विलेय पदार्थ की जो सांद्रता है, जो मात्रा है, वो उसके संतृप्त स्तर से क्या है, बहुत अधिक है, उसे कहेंगे हम अति संतृप्त विलयन। क्या कहेंगे? अति संतृप्त विलयन कहेंगे। ठीक, तो ये थे विलयन के प्रकार। आगे बढ़ते हैं, विलयन की सांद्रता का सूत्र क्या है? तो विलयन की सांद्रता का सूत्र है विलेय की मात्रा बटे में विलयन की मात्रा, विलेय की मात्रा बटे में विलयन की मात्रा, यानी आप ऐसे लिख सकते हैं विलेय की मात्रा बटे में विलयन की मात्रा, या दूसरा सूत्र है विलेय की मात्रा बटे में विलायक की मात्रा, विलेय की मात्रा बटे में विलायक की मात्रा। ये दोनों ही विलयन की सांद्रता निकालने की क्या है, सूत्र है। बहुत ही महत्वपूर्ण है, कभी कभार परीक्षा में एक नंबर का न्यूमेरिकल पूछा जाता है। और द्रव्यमान बटे में विलयन का द्रव्यमान प्रतिशत, द्रव्यमान बटे में विलयन का अगर हमें द्रव्यमान प्रतिशत निकालना है तो कैसे निकालेंगे? विलेय पदार्थ का द्रव्यमान बटे में विलयन का कुल द्रव्यमान गुणा क्या करेंगे, 100 से, तो क्या होगा आपका द्रव्यमान और विलयन का द्रव्यमान प्रतिशत निकल जाएगा। यदि हमें द्रव्यमान और विलयन का आयतन प्रतिशत निकालना है तो क्या कहेंगे, तो विलेय पदार्थ का द्रव्यमान बटे में विलयन का आयतन, विलेय पदार्थ का द्रव्यमान बटे में विलयन का आयतन गुणा 100, तो क्या निकल जाएगा, द्रव्यमान और विलयन का द्रव्यमान आयतन प्रतिशत निकल जाएगा। क्या निकल जाएगा, आयतन प्रतिशत। ठीक, ये दोनों सूत्र आपको अच्छे से याद रखने हैं। आगे बढ़ते हैं निलंबन, कि निलंबन क्या है। तो निलंबन एक प्रकार का विषमांगी मिश्रण है। कैसा मिश्रण है? निलंबन आपका एक प्रकार का विषमांगी मिश्रण है।
जिसमें विलेय पदार्थ के कण घुलते नहीं है, जिसमें विलेय पदार्थ के कण घुलते नहीं है, बल्कि उस माध्यम की समष्टि में क्या रहते हैं, निलंबित रहते हैं। यानी निलंबित कणों को हम आँखों से आसानी से देख सकते हैं, क्योंकि ये विलेय पदार्थ कण घुलते नहीं है विलायक में। सीधी सी बात है, जब घुल रहे नहीं है तो हम उनको अलग-अलग आसानी से देख सकते हैं। ठीक, अब निलंबन के गुण धर्म की बात करें तो पहला गुण है कि ये विषमांगी मिश्रण है। कैसा मिश्रण है? विषमांगी। निलंबन के कणों को आसानी से आँखों से देखा जा सकता है। फिर निलंबित कण प्रकाश की किरण को फैला देते हैं, जिससे प्रकाश का जो मार्ग है वो दृष्टिगोचर हो जाता है, यानी हमें आसानी से दिखाई देता है। फिर जब इन्हें हम शांत छोड़ देते हैं तो ये कण नीचे तली की ओर बैठ जाते हैं, अर्थात निलंबन कैसा होता है? निलंबन अस्थायी होता है। छानन विधि के द्वारा निलंबन के कणों को मिश्रण से पृथक किया जा सकता है, है ना। तो ये सारे क्या होगी? ये सारी होगी आपकी निलंबन की विशेषता कि निलंबन एक प्रकार का विषमांगी मिश्रण है। इसके कणों का आकार बड़ा होने की वजह से इन्हें आँखों से आसानी से देखा जा सकता है। फिर इनके कणों का आकार बड़ा होने की वजह से जब प्रकाश की किरण इनसे होकर गुजरती है तो ये प्रकाश की किरण को क्या करते हैं, फैला देते हैं, जिससे हमें प्रकाश की किरण का जो मार्ग है वो आसानी से दिखाई देने लगता है। अगली विशेषता, जब निलंबन को शांत जोड़ दिया जाता है तो इसके कण नीचे तली में बैठ जाते हैं, यानी निलंबन अस्थायी होता है और इस वजह से छानन विधि के द्वारा हम इसके कणों को मिश्रण से आसानी से अलग कर सकते हैं। ठीक, अगला है कोलाइडियल। क्या है? कोलाइड या कोलाइडी विलयन। तो यह क्या है? यह एक प्रकार का विषमांगी मिश्रण है। कोलाइड भी क्या है? कोलाइड भी आपका एक प्रकार का विषमांगी मिश्रण है। कोलाइड के कणों का आकार इतना छोटा होता है कि ये पृथक रूप से आँखों से नहीं देखे जा सकते, यानी कि खुली आँखों से इन्हें देख पाना संभव नहीं है। खुली आँखों से इन्हें अलग-अलग देख पाना संभव नहीं है। लेकिन ये इतने बड़े जरूर होते हैं कि ये प्रकाश की किरण को फैलाते हैं और प्रकाश के मार्ग को क्या बनाते हैं, दृश्य बनाते हैं। अगला गुणधर्म है कि जब इनको शांत छोड़ दिया जाता है, यानी जब कोलाइडी विलयन को शांत छोड़ दिया जाता है, तब ये कण यानी इनके कण हैं वो तली के ऊपर क्या हो जाते हैं, बैठ जाते हैं। तब इनके कण तली के ऊपर बैठ जाते हैं, अर्थात ये कैसे होते हैं, अर्थात ये स्थायी होते हैं। अगली विशेषता है कि ये छानन विधि के द्वारा मिश्रण से पृथक नहीं किए जा सकते। ये छानन विधि के द्वारा मिश्रण से पृथक नहीं किए जा सकते, किंतु एक विशेष विधि जिसका नाम है अपकेंद्रीकरण विधि, इसका नाम क्या है, जिसका नाम है अपकेंद्रीकरण विधि, उस तकनीक की मदद से कोलाइडी कणों को पृथक पृथक किया जा सकता है। तो यहाँ पर हमने क्या देखा कि कोलाइडी विलयन के गुणधर्म क्या होते हैं। पहला गुणधर्म था आपका कि जो कोलाइडी विलयन है वो एक प्रकार का विषमांगी मिश्रण है। कोलाइडी कणों का आकार इतना छोटा होता है कि ये पृथक रूप से आँखों से नहीं देखे जा सकते, लेकिन सूक्ष्मदर्शी की मदद से, लेकिन सूक्ष्मदर्शी की मदद से आँखों से आसानी से देखे जा सकते हैं।
फिर कोलाइडी विलयन के जो कण होते हैं वो इतने बड़े होते हैं कि वो प्रकाश की किरण को फैलाने का काम करते हैं, अतः ये प्रकाश के मार्ग को क्या बनाते हैं, दृश्य बनाते हैं। फिर कोलाइडी विलयन को चांद छोड़ देने पर इसके कण नीचे तली में बैठ जाते हैं, अर्थात ये स्थायी होते हैं। लेकिन चानन विधि के द्वारा इन्हें अलग नहीं किया जा सकता, बल्कि एक अन्य तकनीक जिसका नाम है अपकेंद्रीकरण विधि, उस विधि की मदद से कोलाइडी कणों को अलग-अलग किया जा सकता है। ठीक, अब बात करें टिंडल प्रभाव की, कि टिंडल प्रभाव होता क्या है। तो प्रकाश की किरण का फैलना, प्रकाश की किरण को फैलाना, ये क्या कहलाता है, टिंडल प्रभाव कहलाता है। कोलाइडी विलयन के द्वारा प्रकाश की किरण को फैलाना क्या कहलाता है, टिंडल प्रभाव कहलाता है। यानी हम कह सकते हैं कि कोलाइडल के छोटे-छोटे जो कण हैं वो प्रकाश की किरण को फैला देते हैं, जिस वजह से प्रकाश की किरण का मार्ग हमें दिखाई देता है। और इस प्रकार प्रकाश की किरणों का फैलाना क्या कहलाता है, टिंडल प्रभाव कहलाता है। क्योंकि टिंडल नामक वैज्ञानिक ने इसकी खोज की थी, तो इसी के नाम के आधार पर इस प्रभाव का नाम क्या पड़ा, टिंडल प्रभाव पड़ा। जैसे अगर मैं उदाहरण की बात करूं तो एक कमरे में छोटे छिद्र के द्वारा जब प्रकाश की किरण आती है तब वहां पर हमें टिंडल प्रभाव देख सकते हैं। तब वहां पर हम किसको देख सकते हैं, टिंडल प्रभाव को आसानी से देख सकते हैं। यह कमरे में मौजूद धूल और कार्बन के कणों के द्वारा प्रकाश के फैलने की वजह से होता है। यानी टिंडल प्रभाव का कारण क्या है, तो कमरे में मौजूद धूल के छोटे-छोटे कण और कार्बन के मौजूद कण जो प्रकाश की किरण को फैलाने का काम करते हैं। इसी तरह उदाहरण, जब एक घने जंगल के आच्छादन से सूर्य की किरण गुजरती है तो वहां पर भी हम टिंडल प्रभाव को देख सकते हैं। जल जंगल के कोहरे में छोटे-छोटे जल के जो कण होते हैं जो कि कोलाइडी कणों के समान क्या करते हैं, व्यवहार करते हैं और प्रकाश की किरणों को फैला देते हैं, अतः वहां पर भी हमें टिंडल प्रभाव दिखाई देता है। आगे बात करें टिंडल प्रभाव दर्शाने वाले कोलाइड के और कुछ सामान्य उदाहरण कौन-कौन से हैं। टिंडल प्रभाव दर्शाने वाले आपके कोलाइड के और कुछ सामान्य उदाहरण कौन-कौन से हैं जो टिंडल प्रभाव को दर्शा सकते हैं। देखो, पहला है दूध। दूध भी आपके कोलाइडी विलयन का ही एक उदाहरण है। फिर फेस क्रीम, जो चेहरे पर लगाने की क्रीम होती है, वो भी कोलाइडी विलयन का एक उदाहरण है। इसके बाद कोहरा, इसके बाद बादल, इसके बाद धुआं, फिर सेविंग क्रीम, सेविंग क्रीम, इसके बाद milk of magnesia, M G O H two, milk of magnesia, फिर कीचड़, जेली, आपका पनीर, मक्खन, ये सब आपके कोलाइडी विलयन के ही क्या हैं? आइए सारे कोलाइडी विलयन के ही उदाहरण हैं। ठीक, यहाँ पर देखो आपका चित्र दिया हुआ है किसका? आपके टिंडल प्रभाव का चित्र दिया हुआ है। जैसे पहले चित्र के अंदर कॉपर सल्फेट का जो विलयन है वो टिंडल प्रभाव प्रदर्शित नहीं करता है। ये जो पहला चित्र है ए, इसमें किसका विलयन भरा हुआ है? कॉपर सल्फेट का। तो ये कॉपर सल्फेट का जो विलयन है वो टिंडल प्रभाव को प्रदर्शित नहीं करता। लेकिन दूसरे के अंदर क्या है? दूसरे के अंदर दूध और पानी का मिश्रण है। किसका मिश्रण है? दूध और पानी का मिश्रण है। ये एक प्रकार का कोलाइडी विलयन है। अतः ये प्रकाश की किरण को क्या कर रहा है? देखो फैला रहा है। अतः ये टिंडल प्रभाव को प्रदर्शित कर रहा है। इसी तरह दूसरा चित्र हुआ दिया हुआ है कि एक घने जंगल के अंदर जब सूर्य के प्रकाश की किरण गुजरती है तो वहां पर जो वायुमंडल होता है उस वायुमंडल के अंदर जो जल की छोटी छोटी बूंदें होती हैं, है ना, वो जल की छोटी छोटी बूंदें कोलाइडी विलयन की तरह क्या करती है? कार्य करती है और प्रकाश की किरण को क्या करती है? फैलाने का काम करती है। मतलब यहाँ पर भी हमें टिंडल प्रभाव देखने को मिलता है। ठीक, आगे बात करें कोलाइडी विलयन के कुछ सामान्य उदाहरण। कोलाइडी विलयन के कुछ सामान्य उदाहरण, तो देखो कोलाइडी विलयन, अगर हम बात करें कोलाइडी विलयन के घटक की, तो कोलाइडी विलयन के घटक दो होते हैं, उनको मैं यहाँ पर बता रहा हूं। कोलाइडी विलयन के घटक यहाँ पर लिख रहे हैं, कोलाइडल विलयन के घटक, कोलाइडल विलयन के घटक कितने होते हैं? दो। कितने होते हैं? दो। कौन कौन से? पहला होता है परिसिप्त प्रावस्था, प्रसिप्त प्रावस्था, और दूसरा होता है परिक्षेपण माध्यम। क्या होता है? परिक्षेपण माध्यम। ठीक, अब देखो परिसिप्त प्रावस्था क्या होती है? तो विलय पदार्थ की तरह का ही एक घटक होता है, या कह सकते हैं कि प्रसिप्त कण जो कि कोलाइडल के रूप में रहता है उसे कहते हैं प्रसिप्त प्रावस्था। यानी जो विलय के कण होते हैं उसको कहते हैं प्रसिप्त प्रावस्था। सिंपल सी बात है, विलय कणों को, किसको? विलय कणों को कहते हैं प्रसिप्त प्रावस्था। विलय कणों को क्या कहते हैं? विलय कणों को कहते हैं प्रसिप्त प्रावस्था। और परिक्षेपण माध्यम यानी वह घटक जिसमें प्रसिप्त प्रावस्था निलंबित रहती है उसे कहते हैं परिक्षेपण माध्यम। यानी विलायक जिसमें ये पूरी तरह से वितरित रहते हैं उसे कहते हैं परिक्षेपण माध्यम। अर्थात विलायक जिसमें ये पूरी तरह से क्या रहते हैं? वितरित रहते हैं, उसे कहेंगे परिक्षेपण माध्यम।
तो परिक्षेपण माध्यम का मतलब क्या है? परिक्षेपण माध्यम का मतलब है विलायक। ठीक है, क्या है? विलायक। तो विलय के कणों को कहेंगे प्रसिप्त प्रावस्था और विलायक के कणों को कहेंगे परिक्षेपण माध्यम। ठीक है, ये क्या है? कोलाइडी विलयन के दो घटक है। अब आगे बढ़ते हैं आपके कोलाइडी विलयन के कुछ सामान्य उदाहरण। इनसे कभी कभार परीक्षा के अंदर प्रश्न पूछा जाता है। देखो यहाँ पर लिखा हुआ है विलय और यहाँ पर लिखा हुआ है विलायक। देखो द्रव और गैस, जब विलय पदार्थ द्रव हो और विलायक क्या हो? गैस हो, यानी कि द्रव का गैस में विलयन। तो द्रव का गैस में विलयन का उदाहरण क्या है? एरोसोल। एरोसोल के उदाहरण क्या है? धुंध और बादल, जिसमें द्रव किसमें घुला होता है? गैस के अंदर घुला होता है। तो द्रव का गैस के अंदर विलयन कौन सा है? एरोसोल, धुंध और बादल। इसी तरह ठोस का गैस में विलयन, ठोस का गैस में विलयन वो भी क्या है आपका? एरोसोल। उस, उसका उदाहरण क्या है? धुआं। ये तीसरा गैस का द्रव में विलयन, गैस का द्रव में विलयन वो क्या है? उसे कहेंगे हम फोम या झाग। और उदाहरण क्या है? सेविंग क्रीम। उदाहरण क्या है? सेविंग क्रीम। फिर द्रव का द्रव में विलयन, तो द्रव का द्रव में विलयन क्या कहलाएगा? इमल्सन। बहुत ही महत्वपूर्ण है। द्रव का द्रव में विलयन क्या कहलाता है? इमल्सन। जैसे दूध, चेहरे की क्रीम, दरवाजों का पेंट, है ना, ये क्या है? ये इमल्सन के उदाहरण है। फिर पांचवा, ठोस का द्रव में विलयन क्या कहलाता है? सॉल, जैसे बालू और गोबर। फिर छठा, गैस का ठोस में विलयन क्या कहलाएगा? फोम या झाग, जैसे झाग, रबर और स्पंज। फिर सातवां, द्रव का ठोस में विलयन क्या कहलाएगा? जेल अथवा जेली। महत्वपूर्ण है ये भी, द्रव का ठोस में विलयन जेल अथवा जेली, जैसे जेली और पनीर। आठवां, ठोस का ठोस में विलयन, जैसे ठोस सोल यानी रंगीन दूध, रंगीन रत्न और कांच, ये सब किसके उदाहरण है? ठोस का ठोस में उदाहरण है। जैसे गैस में गैस कोलाइडी विलयन नहीं है, क्योंकि ये क्या है? यह अपने आप में एक मिश्रण होता है। तो गैस का गैस में कोलाइडी विलयन नहीं होता, क्योंकि ये क्या होता है? यह आपका मिश्रण होता है। आगे बात करते हैं वास्तविक विलयन, कोलाइड और निलंबन में अंतर। बहुत ही महत्वपूर्ण है कि विलयन, आपका कोलाइड और निलंबन, इन तीनों के अंदर अंतर क्या है। देखो, पहला है वास्तविक विलयन। कौन सा विलयन? वास्तविक विलयन। तो यह दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण होता है अथवा सजातीय मिश्रण होता है। वास्तविक विलयन क्या होता है? दो या दो से अधिक पदार्थों का वास्तविक समांगी मिश्रण होता है या सजातीय मिश्रण होता है। कोलाइडी विलयन क्या होता है? यह सजातीय दिखने वाला लेकिन विषम जातीय मिश्रण होता है। यह सजातीय दिखने वाला लेकिन कैसा मिश्रण होता है? विषम जातीय मिश्रण होता है।
फिर बात करें निलंबन की, यह किसी ठोस का विषम जातीय मिश्रण है जो द्रव या गैस में क्या रहता है, विक्षेपित रहता है। यह किसी ठोस का विषम जातीय मिश्रण है जो द्रव अथवा गैसीय अवस्था में क्या रहता है, विक्षेपित रहता है। दूसरा है विलय के अणु विलायक, विलय के अणु दिखाई नहीं दे सकते, यानी वास्तविक विलयन के अंदर विलय के जो कण हैं वो हमें दिखाई नहीं देते हैं, जबकि कोलाइड के अंदर विलय के जो अणु या कण हैं वो सूक्ष्मदर्शी की मदद से दिखाई दे सकते हैं, वो सूक्ष्मदर्शी की मदद से देखे जा सकते हैं। फिर बात करें निलंबन की, तो ठोस अवस्था के अणु नंगी आंखों से दिखाई दे सकते हैं, लेकिन गैस और द्रव अवस्था के जो अणु हैं उन्हें नंगी आंखों से देखा नहीं जा सकता। फिर वास्तविक विलयन में अणुओं को जो आकार है वो दस की घात माइनस नौ मीटर से थोड़ा कम होता है। वास्तविक विलयन में अणुओं का जो आकार है, यानी जो विलय के अणु है उनका जो आकार है वो दस की घात माइनस नौ मीटर से थोड़ा कम होता है। वही कोलाइड विलयन के अंदर अणुओं का आकार दस की घात माइनस छह मीटर से लेकर दस की घात माइनस नौ मीटर के बीच में होता है। वही निलंबन में अणुओं का आकार दस की घात माइनस छह मीटर से क्या होता है, ज्यादा होता है। अगला अंतर कि जो वास्तविक विलयन है, वास्तविक विलयन के अंदर जो विलय के कण हैं उनके छान कर, वास्तविक विलयन के अंदर जो संगठक होते हैं उनको छान कर हम पृथक पृथक नहीं कर सकते। वही कोलाइडी विलयन के जो घटक है उनको केवल अपकेंद्रीकरण विधि के द्वारा ही पृथक किया जा सकता है, उनको छान कर अलग नहीं किया जा सकता। वही जो निलंबन के घटक है उनको साधारण विधि से छान कर भी अलग किया जा सकता है। फिर वास्तविक विलयन के उदाहरण की बात करें तो चीनी का जलीय विलयन, कोलाइड की बात करें तो वो आपका दूध है, और निलंबन की बात करें तो वो आपका गंदा पानी है। ये तीनों के अंदर क्या हो गया, अंतर हो गया। तो इस तरह हमने आज की क्लास में क्या सीखा, शुद्ध पदार्थ क्या होता है, मिश्रण क्या होता है, मिश्रण के प्रकार क्या है, विलयन क्या है, विलयन के अलग-अलग प्रकार क्या है, उनके बारे में अच्छे से समझा है। उम्मीद करता हूं आज के सारे टॉपिक आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।